नमस्कार। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में bjp की नाव डूबती हुई दिखाई दे रही है और यही हाल राजस्थान में भी दिख रहा है। Vasundhara Raje का सपोर्ट Modi और Shah की bjp को बिल्कुल नहीं है। हालत ये हो गई है दोस्तों कि Vasundhara Raje bjp के संकल्प पत्र वाले कार्यक्रम में बिल्कुल बेमन सी दिखाई दी। अमित Shah की रैलियों में भीड़ नहीं आ रही है, bjp के मंत्रियों को काले झंडे दिखाए जा रहे हैं। कांग्रेस से फाइट करने के बजाय Modi और Shah की bjp Vasundhara Raje की bjp से लड़ रही है। तो भाई राजस्थान में क्या कुछ होने वाला है, किसका पलड़ा भारी होने वाला है, कौन जीत रहा है, क्या कुछ रहेगा, इस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ प्रोफेसर रविकांत जी है। रविकांत सर, आप सामाजिक समरसता पर बड़ी डीप नजर रखते हैं। राजस्थान में 9% मुस्लिम है, जिनमें 200 में से 36 सीटों पर डायरेक्ट प्रभाव पड़ रहा है उनका, लेकिन फिर भी bjp ने किसी मुस्लिम को टिकट नहीं दिया है। आप इसे कैसे देख रहे हैं?
देखिए, bjp जो करती है, कल मध्य प्रदेश में आपने देखा ही होगा, नरोत्तम मिश्रा ने जो कहा कि अगर कोई और पार्टी को वोट आप करते हैं तो जश्न पाकिस्तान में होगा।
हम्म।
तो जहां bjp हारने लगती है उसका अंतिम कार्ड यही होता है कि वो सांप्रदायिक, अ, माहौल बनाए।
हम्म।
लेकिन अब मुश्किल ये है कि इस देश के लोगों ने समझ लिया है कि हमें तरक्की चाहिए, हमें रोटी रोजगार चाहिए, महंगाई से मुक्ति चाहिए, भ्रष्टाचार से मुक्ति चाहिए। तो ऐसे में वो कार्ड चल नहीं पा रहा। लेकिन ये bjp के डीएनए में है, उसके जीन्स में है कि उन्हें अपने आप को बहुसंख्यक हिंदूवादी पार्टी के रूप में रेखांकित करना है, दिखाना है। इसीलिए वो मुस्लिम को नहीं देते हैं टिकट, नहीं देंगे टिकट।
हम्म। हिंदूवादी रविकांत सर, हालत ये हो गई है, आप हिंदूवादी की बात कर रहे हैं इसलिए एक बात और आपको बता दें, राजस्थान में अजमेर की समूदा सीट से अभिषेक सिंह चौहान को टिकट दिया गया था। bjp की मुसलमानों से ऐसी नफरत दिख रही है कि उस सीट पर जिसपे अभिषेक सिंह चौहान को टिकट दिया गया, वहां पर किसी ने Modi और Shah के कान में फूंक दिया कि जी ये तो धर्मांतरण वाले हिंदू हैं, ये पहले मुसलमान थे। उसके बाद उसका टिकट काट दिया गया, बकायदा ये कह करके नहीं जी हम मुसलमानों को टिकट नहीं देंगे, आप तो धर्मांतरण वाले हिंदू हैं। और ये खबर सर हिंदुस्तान ने कवर की है। ये तो हाल है राजस्थान में।
बड़ा मुश्किल है एक्चुअली, इतनी संकीर्ण मानसिकता हो गई है और ये थॉट प्रोसेस के साथ होता है कि आप जब राजनीति करने के लिए या सामाजिक ध्रुवीकरण करने के लिए जब इस तरह के नैरो विचार के साथ जाते हैं तो आगे चल करके माइंडसेट उसी तरह का हो जाता है। नफरत जिसे हम कहते हैं, जो घृणा है, वो घृणा बड़ी होती चली जाती है।
हम्म।
और इसीलिए गांधी जी इस बात को बराबर कहते थे पूरे स्वाधीनता आंदोलन में कि घृणा नहीं, हमें प्रेम से, अहिंसा से, सहिष्णुता से देश को जीतना है। आप अपने बुराइयों को भी तो जीतते हैं।
हम्म।
राहुल गांधी जो कर रहे हैं वो पूरे भारत जोड़ो यात्रा में दिखा, कि हम देश को जोड़ने के लिए यात्रा कर रहे हैं, नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलने के लिए आए हैं। तो चाहे प्रेम हो चाहे घृणा हो, आप प्रेम को बढ़ाएंगे, स्नेह देंगे तो स्नेह आपको मिलेगा, और आप घृणा करेंगे तो वही आपके लिए एक बीमारी में तब्दील हो जाता है। वो भाजपा को हो गया है, वो रोग हो गया है, साइकोलॉजिकल रोग हो गया, इसलिए वो धर्मांतरित हो। अब आप कहते हैं कि साहब हिंदू बढ़े और मुस्लिम धर्मांतरण करें, क्योंकि उनकी सोच में यह है कि जो मुस्लिम है वो 95, वो सही बात है, 95 से ज्यादा मुस्लिम धर्मांतरित है।
हम्म।
अब वो कैसे भी अगर आपके साथ जुड़ना चाहता है तब भी आपकी नजर में वो मुस्लिम है, तो क्या ईमानदार हैं आप धर्म के प्रति? मैं मान लेता हूं चलिए आप धर्म के लिए अच्छा कर रहे हैं, इसका मतलब आप ईमानदार नहीं है।
हम्म। सर अभिषेक सिंह चौहान बार बार कह रहे हैं कि नहीं जी हम तो पृथ्वीराज चौहान के वंशज हैं, आप हमें गलत समझ रहे हैं, लेकिन कान में फूंक दिया है तो लीजिए टिकट कट गया है।
आपके भीतर वो अब इसका उन्हें प्रचार करना है ना। राजस्थान में एक और घटना हुई थी, वो दर्जी वाली, तो अब उसमें तो अशोक गहलोत ने यहां तक आरोप लगा दिया कि साहब ये भाजपा के लोग हैं, उसका bjp क्यों नहीं जवाब दे रही?
जी। जी, जी, जी।
तो ध्रुवीकरण नहीं कर पा रहे, मुसीबत में फंसी है bjp. और जब आदमी का वक्त बुरा आता है ना तो वो हर जगह गलतियां करता है। अब ये गलती पे गलती ये कर रहे हैं, यही Modi मैजिक का वो एक इरा था, वो दौर था, वो अब खत्म हो गया है।
जी।
अब ये गलतियां करने पर उतारू हो गए हैं। और मुझे लगता है कि जो राजस्थान थोड़ा उम्मीद पैदा कर रहा था bjp के लिए, Vasundhara Raje जैसी कद्दावर नेता वहां पर मौजूद है, वो भी गलती कर चुके हैं।
जी। जी।
वो राजस्थान भी इनके हाथ से फिसलते हुए दिख रहा है। pragya जी, Modi जी अब ढलान पर हैं, ये मुझे कहने में कोई संकोच नहीं।
हम्म। जी, जी, जी। हम्म।
मैं ये भी नहीं कह रहा हूं कि ये मेरी अपनी समझ है, सोच है, सोच नहीं है, ये मेरी अपनी समझ है।
हम्म।
ये मेरा विश्लेषण कहता है कि अब Modi जी ढलान पर हैं, राजनीति में लगातार चूक कर रहे हैं और समझ के स्तर पर भी लगातार चूक कर रहे हैं।
ravikant sir, चूक चूक से एक चीज और याद आई, Vasundhara Raje, Vasundhara Raje कुछ खास सपोर्ट करती हुई दिख नहीं रही हैं Modi और Shah को। तो जिस तरह से Modi और Shah की फाइट कांग्रेस से ना हो करके Vasundhara Raje वाली bjp से चल रही है, तो इसका आप क्या प्रभाव देख रहे हैं? क्या ये Modi और Shah की bjp के लिए बहुत भारी पड़ने वाली एक गलती है, चूक है?
ये उसी तरह की गलती है जैसे कर्नाटक में की Modi जी ने।
जी।
येदियुरप्पा लिंगायत के बड़े नेता, और लिंगायत समाज कर्नाटक में बहुत मजबूत माना जाता है। येदियुरप्पा साहब उस समय के हैं जब Modi जी मेन स्ट्रीम में नहीं थे bjp के। कर्नाटक में, दक्षिण भारत में bjp को ले जाने वाले येदियुरप्पा साहब थे और उनको आपने किनारे कर दिया।
यही गलती bjp राजस्थान में कर रही है। Vasundhara Raje सिंधिया और राजस्थान की पहली महिला मुख्यमंत्री हैं, इस नाते मैं उनका दिल से सम्मान करता हूं, उनकी आइडियोलॉजी से नहीं, लेकिन महिला मुख्यमंत्री है पहली वो, और मैं समझता हूं कि 21वीं शताब्दी महिलाओं की शताब्दी है, उनको, उनके लीडरशिप में पुरुषों को काम करना चाहिए, ये, ये हमारी सोच होनी चाहिए, मेरी है व्यक्तिगत तौर पर।
जी। जी।
और इसलिए मैं कह रहा हूं कि Vasundhara Raje का मैं बेहद सम्मान करता हूं और वो भारतीय जनता पार्टी की बड़ी लीडर रही। लेकिन Modi जी की समस्या ये है कि वो अपने कद का, अपने बराबर का कोई नेता बर्दाश्त नहीं करते। Vasundhara Raje वो हैं जिनकी रीढ़ सीधी है, जो आंखों में आंखें डाल करके बात करती हैं, जो झुकती नहीं है Modi जी के सामने, डरती भी नहीं है।
हम्म। हम्म।
और यही वजह है कि Modi जी उनको किनारे कर रहे हैं। उन्होंने कई और छत्रप वहां उतार दिए हैं जिनकी सच्चाई है कि वो अपने, अपने जिले के नेता नहीं है, चाहे भले ही वो लोकसभा अध्यक्ष उपाध्यक्ष हो जाए या कानून मंत्री आप बना दें या खेल मंत्री आप बना दें, लेकिन उनकी हैसियत अपने जिले में भी नेता की नहीं है। इसलिए Vasundhara Raje के साथ वो कंपेयर नहीं उनको किया जाना चाहिए। मुझे लगता है ये बड़ी गलती हो रही है Modi जी से और इसका खामियाजा राजस्थान में भुगतना पड़ेगा।
ravikant sir, जैसे मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान का नाम नहीं लिया सीएम के चेहरे पर, आ, कोई जवाब Modi जी की तरफ से नहीं आया, बिल्कुल वैसे ही राजस्थान में Vasundhara Raje को किनारे कर दिया गया है। अगर Vasundhara Raje इसी तरह से किनारे रहती हैं तो क्या राजस्थान में bjp का सूर्य उदय होना या फिर उभर पाना क्या आसान है?
नहीं, बहुत मुश्किल है। और आ, मुझे तो ये लगता है कि शिवराज सिंह चौहान और Vasundhara Raje की भी तुलना नहीं हो सकती। इसलिए नहीं हो सकती कि शिवराज सिंह चौहान 18 साल से वहां मुख्यमंत्री थे, उनके ऊपर एंटी इनकम्बेंसी बहुत थी।
जी। जी।
Vasundhara Raje के साथ एंटी इनकम्बेंसी नहीं है, अभी सरकार में कांग्रेस पार्टी है, तो Vasundhara Raje के होने से उनको फायदा होता। शिवराज सिंह चौहान को थोड़ा सा किनारे करने का एक, एक कारण था कि उनके चेहरे से एंटी इनकम्बेंसी थी, तो उसमें तो वो कामयाब हुए।
जी।
लेकिन आप बिल्कुल जो उनको दरकिनार किया है उससे ओबीसी जो समीकरण है वो थोड़ा कमजोर पड़ा bjp का, तो उसका नुकसान उठाना पड़ेगा bjp को।
जी।
जब आप रिजल्ट आएंगे तो आप देखिएगा।
हम्म।
लेकिन Vasundhara Raje सिंधिया तो वो लीडर हैं जो राजस्थान bjp की सबसे मजबूत, सबसे लोकप्रिय और सबसे जनता के नजदीक, जनता को अपील करने वाले लीडर हैं। कोई एंटी इनकम्बेंसी नहीं है इस समय उनके पास।
हम्म।
वो, वो जो उन पर भ्रष्टाचार के आरोप थे वो भी पांच साल में अशोक गहलोत ने कोई जांच नहीं की। तो इसका मतलब है कि पब्लिक में यही गया कि साहब उनको जो आरोप थे वो केवल चुनावी आरोप थे। तो वहां पर Vasundhara Raje सिंधिया को किनारे करना ये बहुत बड़ी चूक होगी narendra Modi की।
जी। जी सर, एक चीज और बहुत कही गई कि अशोक गहलोत और सचिन पायलट की जो तकरार है ये बहुत बुरा प्रभाव डालने वाली है कांग्रेस पर राजस्थान में। लेकिन राहुल गांधी की एक वीडियो बहुत वायरल हो रही है जिसमें राहुल गांधी बैग टांगे हुए हैं, एयरपोर्ट में मीडिया उनको घेर लेती है और कहते हैं, और लोग बाइट्स दे रहे होते हैं, देखिए अशोक गहलोत और सचिन पायलट साथ हैं। राहुल गांधी उनको टोकते हैं और पास में जाकर कहते हैं कि साथ नहीं है, वो लोग साथ रहेंगे और हम सब साथ हैं और हम बिल्कुल राजस्थान स्वीप कर रहे हैं। तो क्या ये भी bjp को घबराने के लिए एक, एक नया ट्रंप कार्ड है?
देखिए, राहुल गांधी में अद्भुत कॉन्फिडेंस आया है और किसी भी नेता में या कोई पत्रकार है, आप में वो कॉन्फिडेंस इसलिए है कि आप पब्लिक के बीच में जाते हैं, पब्लिक से आप रूबरू होते हैं, उसके बारे में जानते हैं, फिर आप वो बात करते हैं तो आपके भीतर का आत्मविश्वास आपको मजबूत बनाता है।
हम्म। हम्म। जी।
राहुल गांधी में जो बड़ा परिवर्तन आया, आ, मैं ये बराबर मानता रहा हूं राहुल गांधी बहुत प्रबुद्ध नेता है, बहुत विश्वसनीयता उनकी है, ईमानदार और सच्चे नेता हैं, लेकिन जनता के नब्ज को उन्होंने बखूबी जाना भारत जोड़ो यात्रा की, और वहां से जब लोग उनके साथ आए वहां से वो कॉन्फिडेंस बिल्डअप हुआ है।
जी। हम्म। हम्म।
मध्य प्रदेश में छक्के छुड़ा के वो आए, देख रहे तेलंगाना में अपार भीड़, दस लाख लोगों के भीड़ में।
फिर आप कह रहे हैं छक्के छक्के छुड़ाए राहुल गांधी ने, लेकिन नड्डा कह रहे हैं कि जहां जहां राहुल गांधी प्रचार करते हैं वो bjp के लिए बढ़िया है।
नड्डा जी ने आज मैंने देखा TWITTER पर एक नया सूट सिलाया है तीन तारीख के लिए, अब वही उनकी तस्वीर रहेगी।
<laughs>
और उनकी तस्वीर रहने का मतलब क्या होता है ये इस देश की जनता जानती है। जहां bjp चुनाव जीतती है वहां Modi जी का चेहरा आता है और जहां हारती है बेचारे जेपी नड्डा के खाते में जाता है।
जी।
तो आ, अगर हम राजस्थान पर लौटे हैं, राजस्थान में नो डाउट कि आ, ये जो टसल था उसने नुकसान किया कांग्रेस पार्टी का।
जी। हाँ जी। जी।
राहुल गांधी ही नहीं पहुंचे, सोनिया गांधी भी पहुंची।
जी।
और राहुल ने जो कहा कि ये दिख नहीं रहे हैं, ये एकजुट है, एकजुट रहेंगे और हम स्वीप करके जीतेंगे।
बिल्कुल।
राजस्थान में bjp bjp थोड़ा एज पर थी अभी भी, क्योंकि मैं वहां नहीं हूं, लेकिन जो मैंने मेरी बातचीत हो रही है कि अभी एज था उसको, लेकिन राहुल गांधी और सोनिया गांधी के पहुंचने के बाद, सोनिया गांधी अस्वस्थ हैं, वो उनको अच्छी हवा के लिए तो शिमला जाना चाहिए था, कश्मीर जाना चाहिए था, लेकिन जयपुर में है, तो वो अच्छी कांग्रेस की हवा करने के लिए गई हैं।
जी। हम्म। जी जी।
वो अच्छी हवा तभी उनको मिलेगी ना।
जी।
देखिए, चाहे व्यक्ति अस्वस्थ हो और चाहे बुजुर्ग हो, अगर वो अपनी नौजवान पीढ़ी को सफल होते हुए देखता है तो उसकी उम्र और बढ़ती।
हम्म। जी जी। हम्म।
सोनिया जी अगर राजस्थान उनको मिलता है तो मुझे लगता है कि उनकी उम्र बढ़ेगी, उनका स्वास्थ्य अच्छा होगा। वो वहां पहुंची हैं और वो इसी के लिए पहुंची है कि ये जो टसल हुआ था उसको खत्म करो।
जी।
गुर्जर समाज पे थोड़ा असर हुआ है और टोंक सीट पर भी, चूंकि वो तो जाएगा सचिन पायलट के साथ, लेकिन बाकी जगहों पर वो ये कह रहा है कि हमने वोट किया था मुख्यमंत्री बनाने,
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
ये इसको, इस गैप को अगर कम कर ले जाती है कांग्रेस पार्टी, सचिन पायलट को थोड़ा आगे करके आप पोस्टर में वो दिख रहे हैं और वो गुर्जर समाज लौट आता है, तो डेफिनेटली कांग्रेस पार्टी को फिर कोई रोक नहीं सकता।
जी, जी। हम्म।
हालात उसी तरह बढ़ रहे हैं,
साढ़े हम्म, साढ़े चार सौ का सिलेंडर Modi जी कहें राजस्थान में कि राजस्थान की जनता को देंगे भाई, उनके घोषणा पत्र में है कि अगर हम जीतते हैं तो साढ़े चार सौ रुपए का सिलेंडर देंगे। ये आपको क्या लगता है वाकई देंगे कि जुमला है होगा?
लेकिन छोटे अक्षरों में, छोटे अक्षरों में लिखा है उसमें कि जिनको आ, वो जो गरीबों को मिलता था सिलेंडर वो साढ़े चार सौ का होगा, सबको नहीं है।
हम्म। हम्म। कंडीशंस अप्लाई। अच्छा।
<laughs> वही जो विज्ञापन में होता है ना, ये bjp जो है भूमंडलीकरण से बहुत प्रभावित है, बाजार की अच्छी समझ है उसको।
हम्म। हम्म।
अडानी साहब से दोस्ती है ना <laughs> तो बाजार की बड़ी अच्छी समझ है कि कैसे माल बेचना है, माल बेचना आता है ना।
हम्म। हम्म। जी।
अब Modi जी गुजरात से आते हैं तो उनको पता है कि कैसे ब्रांडिंग करनी है, कंडीशन अप्लाई केवल इनको, केवल इनको उज्ज्वला वालों को केवल मिलेगा।
हम्म। जी।
कांग्रेस पार्टी ने 500 कहा है, वो भी शायद 2 करोड़ परिवार के लिए, अगर मैं दुरुस्त हूं तो।
जी। जी।
इसका मतलब है कि वो, उसमें वो सारे लोगों को करीब करीब देने की बात कर रहे हैं, तो इसका ज्यादा असर जाएगा या साढ़े चार सौ केवल उज्ज्वला वालों को जाएगा, ये देखना पड़ेगा।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन एक बात मैं जरूर कहूंगा कि Modi जी ने जो नोटबंदी से लेकर के और यहाँ तक जो पॉलिटिक्स की है, गरीबों में एक थोड़ा सा नफरत का भाव पैदा किया है कि जो अमीर है देखिए हम उसको दुरुस्त कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। जी।
जैसे वहीं पर एक और योजना उन्होंने लॉन्च किया कि केजी से पीजी तक की फ्री एजुकेशन गरीब लड़कियों को देंगे।
जी, जी।
कांग्रेस पार्टी कह रही है हम सबको देंगे। तो वो उसके मन में ये पैदा कर देते हैं कि देखिए Modi जी हमारे लिए काम कर रहे हैं।
हम्म।
इसका साइकोलॉजिकल असर होता है।
हम्म।
हालांकि Modi जी के बारे में मैं कहता हूं कि वो ढपोर शंख की तरह हैं, वो देते कुछ नहीं है, बोलते बस है।
नहीं दे रहे हैं, भाषण दे रहे हैं, राजस्थान में भाषण दिए, कहेंगे कि कमल का बटन इतनी जोर दबाइए जैसे कि उन्हें फांसी दी जा रही हो। तो क्या लोकतंत्र में विरोधियों से इतनी नफरत है Modi जी को?
pragya जी, मैं इस वाक्य को सुनना भी नहीं चाहता, सच्चाई है।
जी, जी।
अब कहाँ कहाँ लेके जा रहे हैं डेमोक्रेसी, क्या भाषा है आपकी?
हम्म।
मतलब आप लोगों को जल्लाद बना देना चाहते हैं, जल्लाद बनाएंगे क्या आप वोटर को?
हम्म।
इसलिए मैं इस पर कोई टिप्पणी नहीं करना चाहता। मैं, मेरी हालत थोड़ी खराब होने लगती है इस तरह की भाषा से। ये Modi जी को मुबारक और आरएसएस को मुबारक।
जी।
लोकतंत्र में ये नहीं होता है, लोकतंत्र गरीबों का होता है।
हम्म।
दलित, इस देश में दलितों, पिछड़ों, आदिवासियों और महिलाओं को जो कुछ मिला है इसी संविधान और लोकतंत्र के जरिए मिला है।
हम्म। जी।
आप जिस तरह से, या आप जैसे तमाम महिलाएं आज टॉप पर हैं, लीड कर रही हैं, वो इसलिए कर रही हैं कि संविधान ने उनको ये अधिकार दिया है।
जी, बिल्कुल सही।
इसके पहले तो नहीं मिल सकता था। ये तो मनुस्मृति वाले लोग हैं।
ये मनुस्मृति के रहते हुए क्या किसी महिला को, किसी दलित को, किसी आदिवासी को मिल सकता है ये अवसर? नहीं मिल सकता है। लेकिन वो उस तरफ लौट रहे हैं, वो, वो मनुस्मृति की भाषा है बेसिकली, Modi जी की भाषा।
सर एक एक हम्म ए, एक बड़ी मजेदार बात है जी, आ, इसको छोड़ते सर, एक मजेदार बात यह है कि अब तक का इतिहास ये रहा है कि जब जब इंडिया फाइनल में गया है तब तब देश का प्रधानमंत्री बदला है, फिर चाहे वो 1983 हो, 2003 हो, 2011 हो, इस बार भी चुनाव है। आपको क्या लगता है कि इस बार क्या कुछ होने वाला है आपके हिसाब से? आंकड़े तो वैसे Modi जी के विरोध में है, मतलब उनके खिलाफ है, आपको क्या लग रहा है?
देखिए, वो एक महज इत्तेफाक हो सकता है कि जब जब फाइनल में गया प्रधानमंत्री बदला, वो फाइनल में जीतने के बावजूद मैं ये कह सकता है प्रधानमंत्री बदल रहा है।
हम्म।
मैं, मेरी ख्वाहिश तो यही है कि प्रधान वो फाइनल जीते, इसलिए मैं ये नहीं कहूंगा कि फाइनल में पहुंचती ना पहुंचती, तो पहुंचती ही।
अच्छा। जी।
हमारे खिलाड़ी इस समय दुनिया के सबसे अच्छे प्लेयर हैं, तो वो तो पहुंचती ही और फाइनल जीतेगी भी, बावजूद इसके प्रधानमंत्री बदलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो जनता की नब्ज में देख रहा हूं, जो लोग जिस तरह से बात कर रहे हैं, जिस तरह से दुखी हैं, प्रताड़ित हैं, जिस तरह से महंगाई है, गरीबी है, भुखमरी है, और उस वजह से Modi जी जाएंगे और सम्मानपूर्वक विदाई हो जाए, इसके लिए Modi जी को मुझे लगता है प्रार्थना करनी चाहिए।
जी। जी, जी। हम्म।
वो तो
ravikant sir, अगर राजस्थान में कांग्रेस जीतती है तो फिर कांग्रेस का प्लस पॉइंट क्या देख रहे हैं आप, और अगर bjp हारती है तो फिर किस गलती की वजह से हार होने वाली है bjp की?
bjp चुनाव राजस्थान में हारती है तो उसका सबसे बड़ा फैक्टर Vasundhara Raje सिंधिया का किनारे करना,
हम्म। हम्म।
और कांग्रेस पार्टी अगर जीतती है तो उसका सबसे बड़ा श्रेय राहुल गांधी को जाएगा।
हम्म। जी।
अशोक गहलोत की कुछ नीतियां अच्छी हैं, उसका भी असर होगा, लेकिन उन नीतियों के बावजूद अगर bjp को एज था अभी तक, और अगर कांग्रेस पार्टी जीतती है तो उसका सारा श्रेय राहुल गांधी को जाएगा, क्योंकि राहुल गांधी आज की तारीख में कांग्रेस के शुभंकर हैं।
जी। जी। हम्म।
आज विश्वसनीयता का वो ब्रांड बनकर के उभरे हैं। वो जिस तरह से बात कर रहे हैं, आप जरा उनकी शब्दावली पर गौर कीजिएगा, ओबीसी दलित आदिवासी, ओबीसी दलित आदिवासी, ये बराबर वो कहते हैं।
जी। हम्म, हम्म।
इसका मतलब है कि वो व्यक्ति दिल से भी इन समाजों के प्रति संवेदनशील है और उनके अधिकारों के लिए बराबर लड़ाई लड़ रहा है। और वो इसको समझ चुके हैं कि लोकतंत्र में हाशिए के समाजों को, चाहे उसमें महिलाएं हों, अल्पसंख्यक हो, सबकी बात कर रहे हैं, उनको अपना अधिकार मिलना चाहिए।
उनके उत्थान के लिए सरकार को बजट भी एलोकेट करना चाहिए और काम करना चाहिए।
हम्म।
और इस मनसा का व्यक्ति जब आता है प्लेटफॉर्म पर तो लोग उसका इस्तकबाल करते हैं, उसके प्रति भरोसा जताते हैं। इसलिए मैं कह रहा हूं कि श्रेय बढ़ा जाएगा राहुल गांधी को। और मैं कोई पार्टी का आदमी नहीं हूं जो ये कहूं कह के मुझे कुछ मिलेगा, वो वो बात मैं नहीं कह रहा हूं।
हम्म। जी।
मैं राहुल गांधी की विश्वसनीयता की बात कर रहा हूं।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया ravikant sir समय देने के लिए, धन्यवाद।